ये जो रेसिपी आप देख रहे हैं इसे हमने बैंगन से बनाकर तैयार किया है और मैं इस चीज़ की गारंटी लेती हूँ कि इस रेसिपी को अगर आपने ट्राई कर लिया ना तो बैंगन के लिए आपकी सोच ही बदल जाएगी और आप इसे बार-बार अपने घर पर ज़रूर बनाएंगे।
सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का वेलकम है Poonam Kaur Recipes में। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को जरूर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज की रेसिपी को बनाना चलिए हम शुरू करते हैं।
तो आज की रेसिपी बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये लंबे वाले डार्क बैंगन ले लिए हैं। मार्केट में आपको ये बहुत आसानी से मिल जाएंगे। आप इन्हें मीडियम साइज़ का यूज़ कीजिएगा, बहुत ज़्यादा जो बड़े वाले बैंगन होते हैं ना वो आप यहाँ पर ना लें, मीडियम साइज़ के ले लें। उसके बाद इन्हें अच्छी तरह से एक बार धोकर सूखे कपड़े से साफ़ कर लेंगे। अब दोस्तों आप यहाँ पर चाहें तो बैंगन की स्किन को भी निकाल सकते हैं, मर्ज़ी बिल्कुल आपकी है। यहाँ पर मैंने स्किन को नहीं निकाला है, इसके हमने दो हिस्से कर लिए, बिल्कुल बराबर हमें हिस्से करने हैं। उसके बाद हम इसे टर्न कर लेते हैं, फिर हमें इसे कट करना है। तो आज हम इसे लेयर्स में काटेंगे और जो लेयर्स होंगी ना वो बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। एक और बात, हमने यहाँ पर जो बैंगन की डंठल है ना उसे भी निकाला नहीं है। हम यहाँ पर नहीं निकालेंगे क्योंकि क्या हमारी जो लेयर्स है ना वो प्रॉपरली सेट रहेंगी इससे और जो है ये खुलेगा नहीं, टूटेगा नहीं। तो आप देखिए मैंने स्टार्टिंग से लेकर कट लगाया है और बिल्कुल परफेक्ट हमारे सभी बैंगन्स पे मैंने इसी तरह से लेयर लगाकर रेडी कर ली है। अब दोस्तों हमें जो है ना बैंगन का जो जूस है वो निकालना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, सिर्फ थोड़ा सा नमक, एक टीस्पून के करीब आप नमक का छिड़काव कर लीजिए सभी बैंगन के ऊपर। और उसके बाद हाथों से इसे इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लें। जैसे ही हम सब्जियों में नमक डालते हैं दोस्तों, सब्जियां अपना पानी छोड़ देती हैं, तो वो जो पानी है वो यहाँ पर साइड हो जाएगा और जब हम इसके स्नैक्स बनाएंगे ना तो वो पानी फ्राई करते वक्त नहीं आएगा और साथ ही हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही अच्छा क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर नमक लगाने के बाद आप इसे पंद्रह मिनट तक छोड़ दीजिए ताकि इसका पानी निकल जाए। जब तक हमारे बैंगन आराम करेंगे, चलिए हम बाकी की चीज़ों को तैयार कर लेते हैं। तो आज हम बनाएंगे एक क्रिस्पी सा बैटर। तो क्रिस्पी बैटर के लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी बेसन ले लिया है। उसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच छोटा वाला लाल मिर्च का पाउडर। दोस्तों जितनी भी चीज़ें मैंने आज इस्तेमाल की हैं डिस्क्रिप्शन में सभी मेंशन है, आप वहां से जाकर सबका मेज़रमेंट देख सकते हैं। ये जो घोल हम बना रहे हैं ना बिल्कुल pakode के घोल जैसा बना रहे हैं, बस थोड़ा सा पतला होगा, आपको इस बात का यहाँ पर ध्यान देना है।
तीन सूखे मसाले थे, वो हमने इसमें डाल दिए। अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। आप एक साथ सारा पानी ना डालें, अगर एक साथ सारा पानी डाल देंगे तो इसमें बहुत सारी छोटी-छोटी गुठलियाँ बन जाएंगी और उन्हें सॉल्व करते करते बहुत समय लग जाता है दोस्तों। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालें, फिर मिक्स करें, फिर थोड़ा पानी डालें, फिर मिक्स करें। मैं आपको यहाँ पर फाइनल दिखाती हूँ कि किस तरह का घोल हमने यहाँ पर बनाकर तैयार किया है। थोड़ा सा पतला होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए, पहले हम इसे अच्छी तरह से थिक घोल बना देते हैं, फिर थोड़ा पानी और ज़रूरत के हिसाब से डालकर इसे हम पतला कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं किस कंसिस्टेंसी का घोल हमने यहाँ पर बनाया है। मैं आपको चम्मच में इसे टेस्ट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, एकदम पतला भी नहीं है बट फिर भी पतला है। pakode के घोल से थोड़ा सा पतला घोल हमें यहाँ पर रखना है। ये देखिए, चम्मच में से जब हम इसे हटा रहे हैं तो बहुत जल्दी से ये अपनी जगह पर नहीं आ रहा है। तो बस ये बेसन का घोल तैयार है। इस घोल को थोड़ा सा चटपटा रखिएगा, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। अब हमने यहाँ पर जो ब्रेड होती है ना, उनको मिक्सर जार में डालकर पीस लिया है और उनका पाउडर बना लिया है, यानी कि Bread crumbs बना लिए हैं। अब एक और बोल में दोस्तों यहाँ पे मैंने 1 कप मैदा ले लिया है। ये हम ड्राई कोटिंग करेंगे इसकी, तो यहाँ पर हमने मैदा का इस्तेमाल करना है। अब चलिए देखते हैं हमारे बैंगन रेडी हैं। तो 15 मिनट हो चुके हैं। 15 मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बैंगन का थोड़ा सा कलर भी चेंज हो चुका है और हर बैंगन में से देखिए कितना सारा जूस जो है वो बाहर आ चुका है। तो बस दोस्तों, अब चलिए बैंगन को हम साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि बैंगन में से बहुत सारा मॉइस्चर बाहर आ चुका है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, किसी भी किचन टॉवल से या फिर टिश्यू से इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। ये देखिए, हमें एकदम परफेक्ट रिजल्ट चाहिए तो थोड़ा सा बैंगन को नहलाना धुलाना साफ़ करना तो बनता है। तो ये देखिए, बढ़िया से हमने यहाँ पर इसे किचन टॉवल की हेल्प से बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ कर लिया। आप देख सकते हैं लेयर्स कितनी आसानी से खुलकर रेडी हो रही हैं। सभी बैंगन को आप इसी तरह से साफ़ कर लें। चाहें तो साफ़ करने के बाद 1 मिनट के लिए किसी कपड़े पर रख दें ताकि ये थोड़े अच्छी तरह से सूख कर बिल्कुल रेडी हो जाएं। हमें यहाँ पर बैंगन का मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इसीलिए हमने यहाँ पर ये वाला स्टेप किया है। तो दोस्तों आप देखिए, मैंने सभी बैंगन को इसी तरह से रेडी कर लिया और हमने यहाँ पर किचन टॉवल पे 1 मिनट के लिए इसे रखा जब तक मैं बाकी बैंगन को साफ़ कर रही थी। अब चलिए फाइनल स्टेज की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हमारे जो बैंगन है वो जाएंगे मैदा के अंदर। तो ये देखिए, आप जो है लेयर्स को खोल कर डिप करेंगे ना तो बहुत आसानी से डिप हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने बोल का यूज़ किया है, आप अगर किसी खुली प्लेट में डालेंगे तो और भी जल्दी ये काम आपका हो जाएगा। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर पहले मैदा की डस्टिंग कर ली।
हर एक लेयर में बढ़िया से मैदा की जो कोटिंग है वो होनी चाहिए, ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। लेयर्स खोल के ही आपको यहाँ पर इसे सेट करना है। अब इसके बाद हमारी जो सेकेंड कोटिंग है वो है बेसन की कोटिंग। तो अब इस मिक्सचर को, बेसन के मिक्सचर को हम बैंगन की हर एक लेयर में डालेंगे और बढ़िया से आप यहाँ पर इसे इसमें डिप कर लें। बैंगन की जो कोटिंग है अच्छी तरह से इसके ऊपर चिपक जाएगी, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में मैदा लगाया था तो जो बैंगन की ऊपर वाली लेयर है वो ड्राई हो चुकी है। जल्दी से जो है ये बेसन है ना इसके ऊपर चिपक जाएगा। ये देखिए हर लेयर को मैं अलग-अलग से खोल के इसमें बढ़िया से इसे सेट कर रही हूँ। बस अब हम बैंगन को थोड़ा सा होल्ड कर लेंगे इसी बोल के ऊपर, ताकि एक्स्ट्रा जो है मिक्सचर बाहर निकल जाए। और उसके बाद हमने जो लास्ट में Bread crumbs रेडी किए थे अब हम वो ये इसके ऊपर डालेंगे। दोस्तों यहाँ पे देखिए हमें Bread crumbs के ऊपर जब अब इसे डालना है ना तो इस तरह से बढ़िया से आप इसे ओपन करके डालिएगा ताकि जो है Bread crumbs की कोटिंग अच्छी तरह से हो जाए। सेम इसी तरह से मैदा में डिप करते वक्त भी आप इसे खोल कर डिप करें, बेसन में डिप करते वक्त भी आप इसे खोल कर डिप करेंगे तो बहुत अच्छी तरह से जो है कोटिंग बिल्कुल अंदर तक होगी और हमारा जो ये नाश्ता है बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से Bread crumbs को डिप करने के बाद मैंने इसे दबा दिया है हाथों से ताकि जो है Bread crumbs इसके ऊपर चिपक जाएं और निकले ना। अब यहाँ पर सभी बैंगन को हम इसी तरह से रेडी कर लेते हैं। ये देखिए बढ़िया से हर एक लेयर में बराबर से जो है सारी कोटिंग्स हो चुकी हैं। अब जब तक हम यहाँ पर बैंगन को सेटल कर रहे थे, दूसरी ओर मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल हमें यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा लेना है पर बहुत ज़्यादा भी नहीं लेंगे, इतना लेंगे कि जो बैंगन है वो थोड़ा सा डूब जाए। अब तेल जो है हमारा मीडियम हॉट हो उस स्टेज पर हम अपना बैंगन इसमें डालेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा आपको हाई नहीं रखना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर क्या होगा, जो हमारी लेयर है वो भी बढ़िया से कुक होगी और साथ ही अंदर जो बैंगन है वो भी कच्चा नहीं रहेगा। ये देखिए यहाँ पे मैंने चम्मच की हेल्प से हर एक लेयर को भी ओपन कर लिया है ताकि सब कुछ बढ़िया से कुक हो पाए। अब जब आपको लगे कि चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और नीचे वाला साइड कुक हो चुका है, फिर हम इसे टर्न करेंगे। ये देखिए बड़े आसानी से, और देखिए कितना बढ़िया सा क्रिस्पी गोल्डन कलर आया है और देखने से ही पता लग रहा है कि हमारा बैंगन भी कुक हो चुका है दोस्तों। तो आप दोनों साइड से इसी तरह से अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा बार पलटना नहीं है, पहले एक साइड कुक करेंगे फिर दूसरे साइड कुक करेंगे। और उसके बाद ये देखिए बस अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। और अब जो ये हमारी रेसिपी है बहुत ही क्रिस्पी सी बनकर तैयार है। बाहर क्रिस्पी लेयर्स हैं, ऊपर जो है कोटिंग है बहुत ही मज़ेदार और अंदर जो है सॉफ्ट और बहुत ही स्पाइसी वाला हमारा बैंगन है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी बताइएगा कि आपको कैसी लगी।